स्वागत है आपका सियस फार्मेशी में और आज हम लोग बात करेंगे सोचल फार्मेशी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेस्चन के बारे में तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीज़ेगे दोस्तों और अन्द तक वीडियो के साथ बने बैक्ट्रिया के बाद से होने वाले डिजीज हैं ठीक है दोस्तों तो मैलेरिया इसमें पारा कोशन देखते हैं तो पहला अप्सांकार है मलेरिया तो यह मक्षड के करने से होता है ना कि यह बैक्ट्रिया के बाद से वार्यस के बाद से होता है यह फिलिज मक्षड के करने है यह लेपरोसी भिनहीं है लेपरोसी अंटी वारल में आएगा देषिस में और स्ट प देखते हैं कि आ दोस्तो और तीसरा टाइफाईड सलमोनेला वायरस के करण यह भी होता है तो यानि कि बैक्टरीया उसके बाद देखते हैं मीजल मीजल नहीं हो दोस्तो ट्यूबर क्लोसिस यह भी यह आएंटि वायरल है और tetanus टेसर यह भी नहीं दोस्तो राइट एंसर इंसरी क्याओ कियुंकि मौम्स है antivacterial है cholera भी ऽाक्रीया के कारण होता है और typhi तो जो व्य वैक्टेया के कारण होता है जो ठीक है राइट एंसर टेक है next question कर रहा है what is the full form कर दोस्तों यह सब बहुत most important यह सार्स का मतलब फूल फाम पुछता रहता है हमेशा ठेक है दोस्तों तो इसमें से राइट एंस्वर होगा सीवर देखिये के दोस्तों सीवर एक क्यूट रिस्पाइरेटरी सिंड्रोम ठेक है दोस्तों नक यह सिंप्टम नहीं होगा सिंप्टम नहीं होगा सिंड्रोम होगा इसको ध्यार में लखिए इसको ठेक है दोस्तों सिंड्रोम यह सिंप्टम नहीं है यह यह लास्ट वाला जो है यह सिंड्रोम है यानि कि सीवर एक्यूट रिस्पारेटरी सिंड्रोम राइट एंस्वर इबोला वायरस का इक्यूवेशन पिरियड कितना होता है तो दोस्तों इसमेंसे एक घंटा के लिए तो होगा नहीं और 2 से 11 दिन यह हो सकता है दोस्तों कोई भी डीजिज को मतलब जो होता है 20 से 21 लगता ही है वितीन 18 भी नहीं होगा 2 से 7 दे भी नहीं लगा यानि राइट एंसर इसे 2 से 1 दिन ठीक है दोस्तों 2 से 1 दिन रीच आप दी फालोइंग ड्राप फंक्शन इस एज़ेंस डिप्रेसेंट ठीक है दोस्तों निमने मेंसे कौंसा है जो सी अनेस डिप्रेसेंट का फंक्शन फालो करता है ठीक है दोस्तों itt CMS depresant यानि depres meditate करना ठीक है pmoneture probione और ऑपियम कंपता है ऑपियम होता हिए排ट एंसवर औपियम औपियम होता है wäre kanva होता है और को पर होता है तो सरेँ में एक्टिवीटी जादे आ रहा यातीwny यह सब करते हैं और यह जो जो आपयंम है जो यह शुला देगा यह हो सकता थोड़ा सा उसे चान्त भी कर सकता है ठीक है दोस्तों यह शुआनेश डिप्रेसेंट का काम है चिकनगुनिया इजे प्राइमरली स्पिरिड भाई मतलब चिकनगुनिया किसके द्वारा सबसे पहले फहलता है तो एक वाइरल ड्रे जे वाइरस के द्वारा फहलता है ठीक है दोस्तों चिकनगुनिया वाइरस होता है वाइरस के द्वारा फहलता है नेस्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् वर्ल्ट एट्स डे और अब अब्जर्ब ओन वीच डे तो फर्स्ट डिसंबर को एट्स दिवस मनाया जाता है दोस्तों देखिए दोस्तों यह क्या कर रहा है ऐसा प्रोग्राम जो टोटल डिप्रोड़क्टिव हेल्ट एस शोचल मतलब कि जो हम लोग के समाजिक तोर फिर समाज में जो एक उद्देश से बना जाता है नेशनल लेबल पर कि हम लोग का जो प्रजनन से संबंदी जो हेल्ट के बना जाता है उसे किस की अंतरगत रखा जाता है किसी देशा में कह unterschied होता है कि दिशकर के संबंद में रखा removal में रखाजाता है तो भीच इतन के फली पला निंग के अंदर फ्रट Ann जाता है कि कि ने संथा değer किeous विच होना है कितने ऑर यह प्रीैड सब सब बाते बाते बैर आपर थे निग नेर इस कितने दिन पो ना चाहिए, कितने दिन पो, मतलब कितने भी इसका डिफरेंज कितना होना चाहिए दोस्तों तो यह सब बाते बतायागा यह फैमिली प्लानिंग के अंदर आता है ठीक है दोस्तों लेकिन और यह पोबर्टी इन इवेक्च्वल स्रिंक और गेट रिफ्लेट बाइफ़ेट यानि कि एक क्वेशन है करांगा दोस्तों कि चिल्डरेंज में एक लार्ज अंद में होता है ठीक है, लेकिन और यह पूबर्टी इंडी ऊच्चोर शरींक एंड गेट रिपलेस और यह चलक बच्चों में लार्ज अमाउंट में होता है और बाद में चलकर आदमी में एक मुटापा के तोर पे ज्यादा मतलब फैट में रिपलेस हो जाता है तो वो कौन सा गलेंड होता है दोस्तों यहां gland की बात किया है तो फॉसक। में ज्यादा रिखी छेंटे च्पापा बच्च अब आम व्यूंटा और अधर आ elemthagen खींस तो ऊब आदो ये तो चां़ेंगे थे कहा रहा है टोस्तों कि आइक आयब करता थे न्हें अध्याज मिआ धाय में दो यह यह लिंफाइटिक सिस्टम में भाग लेता है और उसके बाद यह इसे इम्म्यूनिटी के लिए थोड़ा होता है मतलब उतरदाई होता है इस्पांसिबल होता है और यह शरीर में बच्चों में ज्यादा पाए जाता है ठीक है दोस्तों थैंक्यू फार वाचिंग वीडियो एंड वीडियो अच्छी लगए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर की जाएगा दोस्तों